दोस्तों प्रणाम। ये चाहे पढ़ने वाले बच्चे हों या हम कोई काम करते हैं, धंधा करते हैं, बिजनेस करते हैं, व्यापार करते हैं, नौकरी करते हैं, तो आज का विषय है दिनचर्या_कैसी_हो, दिनचर्या कैसी होनी चाहिए। आप सुबह उठते हैं तो उठने का समय क्या होना चाहिए, सोने का समय क्या होना चाहिए, ये सब की व्यक्ति की रुचि अलग अलग होती है। कोई एक बजे तक जगता है, कोई दस बजे सो के उठता है। तो हम जो है अपने सही दिनचर्या कैसे बनाएं, सही दिनचर्या कैसे रखें और samay_ka_sahi_upyog_kaise करें। वास्तव में दिनचर्या_कैसी_हो जो विषय है आज का, तो इसमें इसको बनाने का मतलब है कि आपका समय का वास्तविक उपयोग कैसे हो। जब तक छात्र जो है अपनी दिनचर्या नहीं बनाएगा, उसके सही समय का उपयोग वह नहीं कर सकता। यदि उसको अपने सही समय का उपयोग करना है, परीक्षा में अच्छे प्रतिशत से पास होना है, उसको अच्छी नौकरी में जाना है, अच्छे वेतन में जाना है, अच्छा व्यक्ति बनना है, आपको सामाजिक व्यक्ति बनना है, प्रभावित व्यक्ति बनना है, व्यक्तित्ववान बनना है, बुद्धिवान बनना है, चरित्रवान बनना है। ऐसा नहीं है कि आप परीक्षा में पास हो गए, पढ़ लिए, आगे कक्षा चले गए और आपका जो व्यवहारिक ज्ञान है वो जीरो है, तो आपके पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। लेकिन आप यदि अपनी सही दिनचर्या, सही व्यवहारिकता, आप किससे क्या कह रहे हैं, आपका भाषा का ज्ञान कितना है, आप भाषा को किस तरह उपयोग करते हैं, इसका ज्ञान जब तक आपको नहीं होगा तो आपका व्यक्तित्व में निखार कभी नहीं आ सकता। चाहे आप किसी भी पद में चले जाएं, किसी भी स्तर में चले जाएं। हम किताब पढ़ के, कंपटीशन की किताबें पढ़ करके और कोई भी नौकरी हासिल कर लेते हैं, लेकिन सामाजिक रीति रिवाज, सामाजिक ज्ञान, व्यवहारिक ज्ञान जीरो रहता है। तो जब तक आपका भाषा का ज्ञान नहीं होगा, शब्दों के अर्थ सही नहीं होंगे, आपके कार्य सही नहीं होंगे, आप किसी भी चीज में सफल नहीं हो सकते।
तो hamari dincharya_kaisi_ho विषय है। तो दिनचर्या के लिए आपको पढ़ने वालों के लिए कम से कम प्रतिदिन चार घंटे, सुबह दो घंटे और शाम दो घंटे आपको अपने दिनचर्या में जोड़ना होगा। स्कूल का सम, पूरा एक सिस्टम बनाना पड़ता है। बच्चा जब अपनी उसको दिनचर्या में कैसे आदत डालना है, जब उसका हम समय निर्धारित करते हैं कि हाँ बच्चा जानने लगता है कि स्कूल का समय हो गया, तो वो समय से परिचित होने लगता है। तब उसको हम कहते हैं कि स्कूल से आने के बाद तुमको ये करना है, फिर ये करना है, ये लिखना है, फिर सोना है। तो उसके आदत में डालना, सुबह कितने बजे उठना है, फिर ये करना है, फिर ये एक दिनचर्या होती है। स्कूल का दिनचर्या जो है, उसके अलावा आपके जो समय है, जितने घंटे आपके बचते हैं चौबीस घंटे में, उसका दिनचर्या आपको स्वयं बनाना होगा कि स्कूल आने के बाद हमको ये काम करना है, आधा घंटा हमको खेलना है, फिर दो घंटे पढ़ाई करना है, फिर भोजन करना है, फिर सोना है, फिर सुबह चार बजे उठना है। तो सुबह चार बजे उठने वाले बच्चे जो हैं वो सबसे अच्छे बच्चे कहे जाते हैं। सुबह चार बजे उठने की आदत यदि बच्चे में पड़ गई छोटे से, जब वो के जी वन या पहली या दूसरी पढ़ता है, तो तब से यदि उसमें सुबह चार बजे उठने की आदत पड़ गई तो वो अपने जीवन में कभी भी चार बजे ही उठने की आदत होने के कारण वो सुबह चार बजे ही उठेगा। इसलिए बचपन में बच्चों की दिनचर्या में मजबूती कैसे लाना है, उनकी आदत बनाना है। ये आदत अपने को बनाना पड़ेगा। कुछ समय तो माता पिता को भी साथ में बच्चे के उठना पड़ेगा। चार बजे, चार बजे उठिए, डेली उठिए, एक महीने, दो महीने, तीन महीने। जब बच्चे की आदत पड़ जाएगी तो आप नहीं भी उठेंगे तो भी बच्चा उठ करके अपने पढ़ाई शुरू कर देगा। ये अनुभव की बात बता रहा हूँ मैं आपसे। ये शिक्षा का हम शेयर कर रहे हैं कि बच्चे के शिक्षा में आदत हम कैसे डालें, उसके आदत कैसे बनाएं। वास्तव में आप देख इसका अनुभव कर सकते हैं। यदि तीन महीने लगातार बच्चा चार बजे सुबह उठेगा, आप भी उठेंगे तो बच्चे की आदत हो जाएगी और वो उसके जीवन का एक हिस्सा हो जाएगा। बच्चा यदि ग्यारह बजे भी सोएगा तो भी चार बजे उठ जाएगा। तो दिनचर्या आपको ही बनाना है। नमस्कार।